नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल excellence technology में। और जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और ये बोलना मैं हर बार भूल जाता हूँ और वीडियो के मिडल में या एंड में याद आता है, तो इस बार मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया है कि जिन्होंने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है वो जरूर सब्सक्राइब कर ले यार। बहुत टाइम हो गया वीडियोस डालते हुए और पता नहीं क्यों सब्सक्राइबर कहाँ रह गए मेरे वीडियोस, लोग देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, वॉच टाइम भी है। तो दोस्तों प्लीज़ आप सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Sessions क्या होते हैं PHP के अंदर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जब भी आपको यूज़र को लॉगिन करवाना है तो वहाँ पे ये काफ़ी काम करते हैं और इसको डिटेल में समझते हैं और प्रैक्टिकल देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो चलते हैं हम सीधे एडिटर की तरफ। ये आगे हम लोग अपने एडिटर के अंदर। तो देखिए Sessions are Sessions are used, मैंने गलत लिखा है, session are used to store to store user information and to use that information across the website. बड़ी सरल भाषा में कि सेशन क्या करेंगे, यूजर की इंफॉर्मेशन को स्टोर करेंगे और उस इंफॉर्मेशन को हम पूरी वेबसाइट में कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। अब ये तो आपको देसी भाषा में समझ आ गया कि ये ऐसे, ये जो है स्टेटमेंट जो है ये ऐसे बोल रही है, लेकिन एक्चुअल में इसका यूज होता कहाँ है, तो मैं आपको इसका यूज एक एग्जाम्पल के तौर पे बताऊंगा। अब let's say कि आपने अपना फेसबुक डॉट कॉम पे आप गए, फेसबुक डॉट कॉम पे जाके आपने वहां पे अपना ईमेल भरा और अपने वहां पे आपने पासवर्ड भरा। ईमेल और पासवर्ड भरने के बाद आपने लेट से थर्टी मिनट्स के लिए आपने फेसबुक को एक्सेस किया। एक्सेस करने के बाद आपने ब्राउजर को क्लोज कर दिया, राइट। आपने ब्राउजर को क्या कर दिया, आपने ब्राउजर को क्लोज कर दिया। आपको फिर याद आया कि यार फेसबुक मैं फिर से देखता हूं कोई नोटिफिकेशन तो नहीं आई है, तो आपने सिंपल क्या किया, आपने सिंपल ब्राउजर को फिर से ओपन किया और जब आपने फेसबुक डॉट कॉम लिखा तो आपको डायरेक्ट नजर आया आपका होम पेज, आपको डायरेक्ट नजर आया आपका होम पेज जहां पे आपकी प्रोफाइल थी, आप सीधा वहां चले गए। मींस अब आपको ये ईमेल और पासवर्ड वाला जो पेज था ये आपका एग्जिट हो गया। इस पेज को लेट से हम लोग यहाँ पे लॉगिन पेज कह देते हैं कि लॉगिन वाला जो पार्ट था अब वो यहाँ से स्किप हो गया। वो क्यों स्किप हो गया, क्योंकि जब आपने ब्राउजर क्लोज किया था तो उस टाइम पे आपने अपने ब्राउजर, अपने फेसबुक को लॉग आउट नहीं किया था। लॉग आउट नहीं किया, आपने ब्राउजर क्लोज कर दिया और जब आपने फिर से खोला तो आपको डायरेक्ट होम पेज नजर आ गया। इतनी सी बात समझ आई? चलो ग्रेट, आगे बढ़ते हैं। अब ऐसा क्यों हुआ कि आपने जब फिर से ब्राउजर ओपन किया तो फेसबुक डॉट कॉम खोलते ही आपको होम पेज नजर आया? तो इसका जो रीजन है वो है Sessions, क्योंकि जब आपने यहां पे लॉगिन किया था तो लॉगिन करते ही आपकी जो ईमेल थी वो एक सेशन वेरिएबल में क्या हो गई थी, वो यहां पे स्टोर कर दी गई थी। मैं स्क्रीन को थोड़ा सा ऐसे कर लेता हूँ। तो जैसे ही आपने लॉगिन किया था तो लॉगिन करते वक्त आपकी जो यहाँ पे ईमेल आईडी थी वो एक सेशन में स्टोर कर दी गई थी। अब वो ये वाला सेशन तब तक रहेगा जब तक आप अपने फेसबुक को लॉग आउट नहीं कर देते। अगर आपने यहाँ पे लॉग आउट कर दिया होता तो आपका सेशन क्या हो जाता, यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाता। तो आपका सेशन यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाता। और अगर आप फिर से ब्राउजर को खोलते तो आपको अब यहाँ पे फिर से क्या नजर आता, लॉगिन पेज, और आपको भरनी पड़ती ईमेल और आपको भरना पड़ता पासवर्ड, फिर आप पहुँचते अपने होम पेज के अंदर। अब जैसे ही हमने बताया कि session are use to store the user information, तो सेशन ने क्या किया, यूजर की इंफॉर्मेशन, जो यूजर लॉगिन कर रहा है उसकी इंफॉर्मेशन मींस उसकी ईमेल सेशन ने अपने पास स्टोर कर ली और उसने स्टोर करते ही उसका यूज करना शुरू कर दिया। अब मान के चलो आपने यहाँ पे लॉग आउट नहीं किया, लॉग आउट नहीं करके ब्राउजर क्लोज कर दिया और जब ब्राउजर खोला तो आपको डायरेक्ट क्या नजर आया, होम पेज। अब जो डायरेक्ट होम पेज नजर आ रहा है, अब यहाँ पे आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे क्या हो रही है, यूज हो रही है। फेसबुक चेक कर रहा है कि क्या इस यूजर की, जो यूजर अभी फिर से जिसने फिर से फेसबुक खोला है, क्या उसका सेशन अभी एक्टिव है या डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो आपका सेशन तो एक्टिव था क्योंकि आपने लॉग आउट नहीं किया था, तो आपका सेशन एक्टिव होने की वजह से आपको डायरेक्ट उन्होंने क्या दिखा दिया, आपको डायरेक्ट होम पेज दिखा दिया। लेकिन आपका सेशन अगर आप लॉग आउट कर देते तो आपका सेशन क्या हो जाता, डिस्ट्रॉय हो जाता और नेक्स्ट टाइम आपको फिर से क्या करना पड़ता, लॉग इन करना पड़ता। तो ये तो थी एक एग्जांपल जो मैंने आपको अभी बताई कि सेशन कैसे काम करते हैं। दूसरी एग्जांपल, अगर आप किसी बैंक की मोबाइल एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं या आप किसी बैंकिंग की साइट पे जा रहे हैं, तो वहां पे आपने देखा होगा कि अगर आप अपनी उस वेबसाइट को पर्टिकुलर दो या तीन मिनट के लिए आइडल छोड़ देते हो तो आपका सेशन ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय, आपका सेशन जो है वो ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाता है और आपको वापस उसको एक्सेस करने के लिए लॉगिन करना पड़ता है। अब लेट्स से अगर आप आईसीआईसीआई बैंक की वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हैं और वहां पे आपने ईमेल और पासवर्ड भर के आपने लॉगिन किया है और पासवर्ड भर के आपने लॉगिन किया और आपने पंद्रह मिनट के लिए अपने अकाउंट की डिटेल्स वगैरह देखी थोड़ा बहुत, उसके बाद आपको लगा कि यार चलो लेट्स हैव अ टी, चाय, आप चाय पीने लग गए, बिस्किट खाने लग गए, आप बिजी हो गए और आपने देखा ओहो मैं एक स्टेटमेंट तो देखनी रह गया हूँ। आपने फिर से स्टेटमेंट वाले मेन्यू पे जब आपने क्लिक किया तो आपको वहाँ पे मैसेज आपको वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हुआ कि session is closed. Session closed हो गया है क्योंकि आपने पंद्रह मिनट के लिए या लेट से आपने चाय पीने में जो है वो यहाँ पे बीस मिनट लगा दिए और आपका 20 मिनट के लिए आपकी जो जो साइट थी आईसीआईसीआई बैंक की वो आइडल पड़ी रही और 20 मिनट बाद आपका सेशन ऑटोमेटिकली क्लोज हो गया और आपको फिर से क्या करना पड़ा, वहां पे लॉगिन करना पड़ा। तो एक ये मेथड है सेशन का यूज करने का। तो चलिए देखते हैं हम इसको यहाँ पे कैसे यूज कर लेते हैं।
सेशन, अगर आपने जिन्होंने मेरी वीडियो देखी है कि सुपर ग्लोबल वेरिएबल क्या होते हैं, तो सुपर ग्लोबल वेरिएबल्स में मैंने बता रखा है कि जो सेशन है वो भी सुपर ग्लोबल वेरिएबल का एक हिस्सा होते हैं। अब यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे मैं आपको लेके चलता हूँ। मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल लिया dollar A equal to ten, और यहाँ पे मैंने एक ही वेरिएबल लिया dollar A equal to ten, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने एक दूसरी फाइल बनाई है, मैं यहाँ पे लेट से एक फाइल और बना देता हूँ। फाइल को मैंने नाम दे दिया session underscore two dot P H P, right. एक फाइल मेरी आ गई session underscore two dot P H P, और इस फाइल के अंदर मैंने इको करा लिया डॉलर ए को, राइट। डॉलर ए मैंने कहाँ डिफाइन किया है? डॉलर ए मैंने डिफाइन किया है अपनी session underscore session hyphen P H P dot P H P file के अंदर। यहाँ पे ए की वैल्यू मैंने टेन रखी है, और सेशन अंडरस्कोर टू के अंदर मैं सिर्फ इसको जाके प्रिंट करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे PHP का टैग लगा देते हैं, और यहाँ पे और यहाँ पे हम इको भी करा लेते हैं, this is, let's say this is second file, ठीक है। तो मैंने ऐसे कर लिया। अब अब मैं रन करता हूँ सीधा session two dot P H P को, या मैं session dot two P H P को रन करता हूँ, या मैं काम करता हूँ इसको और आसान बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक एंकर टैग लगा देता हूँ, और एंकर टाइप में एंकर टैग में मैं यहाँ लिख देता हूँ session two dot P H P, और यहाँ पे लिख देता हूँ सेशन फाइल नंबर दो, राइट। अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, आपको समझ आ ही रहा होगा वैसे तो। सिंपल एक वेरिएबल लिया है, उसकी वैल्यू टेन सेट करी है और नीचे एक हाइपरलिंक दे दिया है। जब इस हाइपरलिंक पे क्लिक करूंगा तो मुझे कहाँ ले जाएगा, session two dot P H P पे, और ये रहा session two dot P H P. यहाँ पे आके मैंने इको कराया है डॉलर ए को, जो मैंने डिफाइन किया था अपनी file session underscore P H P वाली फाइल के अंदर, और यहाँ पे मैंने सिंपल लिखा है दिस इज सेकेंड फाइल, ये मैंने स्टैटिक लिखा है। तो चलते हैं सीधा ब्राउज़र की तरफ। ये क्या कुछ खुला पड़ा है भैया, ये आ गया हम, ठीक है। तो यहाँ से रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे मेरी फाइल ये रही session PHP. देखिए अब यहाँ पे आपको क्या नज़र आ रहा है, सेशन फाइल नंबर दो। तो मैं इसको और अंडरस्टैंडेबल बनाने के लिए इस फाइल के अंदर भी इको करा लेता हूँ डॉलर ए की वैल्यू को। डॉलर ए की वैल्यू मैंने इस फाइल के अंदर भी प्रिंट करा लिया, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि फाइल भी वैल्यू एग्जिस्ट करती है। तो मैंने यहाँ आके जब इसको रिफ्रेश किया तो देखिए यहाँ पे वैल्यू कितनी नज़र आ रही है, टेन, और साथ में एक लिंक नज़र आ रहा है जो दिखा रहा है सेशन फाइल नंबर दो। अब जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखिए ये मेरे को session two dot P H P पे तो लेके आ गया, लेकिन इसने यहाँ पे बोला कि भाई आपकी अनडिफाइंड वेरिएबल है ए, जिस ए को आप एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो वो अनडिफाइंड है। अब ये अनडिफाइंड क्यों है, ये अनडिफाइंड, ये वाला वेरिएबल डॉलर ए, ये अनडिफाइंड इसलिए है क्योंकि ये डिफाइन किया गया था इस फाइल के अंदर, session hyphen two dot P H P के अंदर डिफाइन किया गया था, और इसको यूज करने की कोशिश कर रहा हूं मैं session underscore two dot P H P में। तो वेरिएबल का अपना स्कोप होता है, वो एक उनका अपना लोकल ग्लोबल स्कोप होता है, वो एक लिमिट तक ही काम करते हैं। लेकिन जो सुपर ग्लोबल वेरिएबल होते हैं उनको आप एक बार डिफाइन करने के बाद आप अक्रॉस द वेबसाइट कहीं पे भी उनका यूज कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ बताया कि session are use to store user information and to use that information across the website और वेब पेज। हम इसको कहीं पे भी बिना कंडीशन के कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। अब इसका यूज कैसे होगा? अब मैं डॉलर ए को लेके जाना चाहता हूं इस पेज के अंदर बिना इस पेज के अंदर डिफाइन किए, तो उसके लिए आपको यूज करना पड़ेगा सेशन का। तो देखिए मैंने सेशन को यूज करने से पहले आपको हमेशा सेशन को स्टार्ट करना पड़ता है। तो सेशन को स्टार्ट करने के लिए आपको एक फंक्शन कॉल कराना पड़ेगा इनबिल्ट सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट। ये इनबिल्ट फंक्शन है, ये आपके सेशन को स्टार्ट कर देगा और फिर आप सेशन का यूज कर सकते हैं। अगर आपने इस फंक्शन को स्टार्ट नहीं किया है तो आपका सेशन काम नहीं करेगा। अब जैसा कि मैंने बताया कि जो सेशन, जो हमारे पास सेशन है वो सुपर ग्लोबल वेरिएबल है, जैसे डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट है या डॉलर अंडरस्कोर सर्वर है, डॉलर अंडरस्कोर गेट है, डॉलर अंडरस्कोर रिक्वेस्ट है, उसी तरह डॉलर अंडरस्कोर सेशन भी हमारे पास एक सुपर ग्लोबल वेरिएबल है। तो मैंने यहाँ लिखा डॉलर अंडरस्कोर सेशन और यहाँ पे मैंने सेशन का एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया और डॉलर ए की वैल्यू मैंने असाइन कर दी सेशन के इस वेरिएबल को। इस वेरिएबल का नाम लेट से मैंने रख दिया, क्या रखूं, एस ई एस रख दिया लेट से। अब ये सेशन का अपना एक वेरिएबल है। अब सेशन जो है, सेशन, सेशन के अंदर हम लोग मल्टीपल वैल्यू स्टोर कर सकते हैं, इसलिए इसका जो इंडेक्स होता है वो एरे की फॉर्म में होता है और ये जो है ये उसकी एक तरह की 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 तरह काम करता है। जैसे आपने एरे पढ़ा होगा उसमें एक की होती है, एक वैल्यू होती है। तो सेशन की जो एस ई एस की है उसके अंदर मैंने वैल्यू स्टोर करा दी है डॉलर ए की, मतलब डॉलर ए की वैल्यू कितनी है टेन, वो मैंने सेशन के इस वेरिएबल को दे दी है। अब मैं इसका यूज देखो कैसे करूंगा। अब मैं गया session two dot P H P में, अब मेरे को यहाँ पे इसका यूज करना है, तो यूज करने के लिए मैंने क्या बताया था आपको, पहले सेशन को क्या करना पड़ेगा, स्टार्ट। जहां पे भी आपको सेशन का यूज करना है, चाहे वो आपको उसको क्रिएट करना है, चाहे आप उसको एक्सेस करना है, आपको सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट जो है वो लिखना ही पड़ेगा। अब फिर मैंने यहाँ पे लिखा इको, अरे भाई इको डॉलर अंडरस्कोर सेशन, और सेशन के वेरिएबल का क्या नाम था, एस सी एस, राइट। और अब डॉलर ए को हटा देते हैं क्योंकि डॉलर ए तो मैं लेके नहीं आ रहा वहां से, मैं क्या लेके आ रहा हूँ, सेशन। अब हम चलते हैं अपने ब्राउजर की तरफ और यहाँ से मैं बैक गया, रिफ्रेश किया और देखिए ये session file number two dot P H P है। अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपके पास आउटपुट क्या आ रही है, टेन, और यहाँ पे लिखा रहा है this is second file. Session two dot P H P में हम लोग आ चुके हैं और यहाँ पे वैल्यू को भी हमने यहाँ पे एक्सेस कर लिया है। तो ये है सेशन कि आप सेशन में वैल्यूज़ को डाल के कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। जब मैं आपको एक वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आप यूज़र को लॉगिन कैसे करवा सकते हो, उसकी इंफॉर्मेशन कैसे चेक कर सकते हो कि उसने लॉगिन किया है या नहीं किया है, तो वो सारी चीज़ें सेशन के थ्रू होती हैं। वो हम आगे वीडियो में डिटेल में समझेंगे। आज का मोटिव सिर्फ मेरे को इतना था कि सेशन को कैसे क्रिएट किया जाता है और सेशन को कैसे एक्सेस किया जाता है। उसके अलावा हम देखते हैं कि सेशन को डिस्ट्रॉय कैसे किया जाता है। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी लेकिन इंटरेस्टिंग है। अब हम देखते हैं कि सेशन को डिस्ट्रॉय कैसे किया जाता है। अब देखिए सेशन क्रिएट हो गया। अब मैंने यहाँ पे एक और फाइल क्रिएट कर लिया। लेट से मैं एक फाइल और क्रिएट कर लेता हूँ, उसको नाम दे देता हूँ मैं session underscore three dot P H P. एक फाइल मैंने और क्रिएट कर लिया है। अब इस फाइल के अंदर जाके मैंने यहाँ लिखा echo this is second file, और यहाँ पे एक हम ब्रेक टैग का भी यूज़ कर लेते हैं, और फिर मैंने यहाँ पे इको करा लिया डॉलर अंडरस्कोर सेशन, और इसका नाम क्या था, एस सी एस। और जैसा कि मैंने बताया था कि यूज़ करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सेशन को स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे सेशन को कर दिया स्टार्ट। सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट भी हो चुका है, और यहाँ पे मैंने लिखा है दिस इज, ओ स्पेलिंग गलत लिख दिया मैंने, दिस इज सेकेंड फाइल, और ब्रेक टैग लगाया और फिर सेशन को डिस्प्ले करवा लिया है, राइट। तो अब मेरी जो सेशन टू वाली फाइल है, यहाँ पे मैं एक हाइपरलिंक दे देता हूँ ताकि मेरे को यहाँ से जाने में जो है वो आसानी हो। यहाँ लिखा session three dot P H P और इसके अंदर लिख दिया मैंने फाइल नंबर थ्री, ठीक है जी। सेशन टू में मैंने लिख दिया, यहाँ पे भी मैं किसी भी फाइल पे जा सकता हूँ डायरेक्ट, तो यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ session underscore three dot P H P and this is file number three. चलिए अब आपको यहाँ पे अगर नहीं समझ आया है तो मैं एक बार बता देता हूँ कि मैंने यहाँ पे सेशन को क्रिएट किया है, सेशन वेरिएबल, उसके बाद मैंने दो हाइपर लिंक दे दिए हैं। पहले लिंक पे क्लिक करने पे मैं सीधा चला जाऊंगा session two dot P H P वाली फाइल के अंदर, जो मेरे पास ये है। यहाँ पे मैंने डिस्प्ले करा रखी है सेशन की वैल्यू को और लिखा हुआ है दिस इज सेकंड, और यहाँ पे ब्रेक टैग भी जो है वो साथ साथ यूज़ कर ही लेते हैं।
और उसके बाद मैंने जो है जो सेशन थ्री वाली फ़ाइल है, उसके अंदर भी मैंने सिंपल सेशन को स्टार्ट किया है और सेशन की वैल्यू को प्रिंट कराया है। अब चलते हैं ब्राउज़र की तरफ़ और यहाँ से रिफ्रेश करते हैं, हम लोग कर चुके हैं। तो देखिए दिखा रहा है session file number two, session file number three. अब मेरा सेशन क्रिएट कहाँ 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 हुआ था? इस फ़ाइल के अंदर हुआ था। अब सेशन तो क्रिएट हो चुका है। अब मैं इसको किसी भी फ़ाइल में एक्सेस कर लूँ, चाहे मैं डायरेक्ट फ़ाइल नंबर दो में चला जाऊँ, चाहे मैं डायरेक्ट फ़ाइल नंबर थ्री में चला जाऊँ। अब मैं डायरेक्ट फ़ाइल नंबर थ्री में जाता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपको वैल्यू क्या दिखा रही है, यहाँ पे आपको वैल्यू जो सॉरी, यहाँ पे देखिए आपको वैल्यू क्या दिखा रहा है, टेन दिखा रहा है, वैल्यू नजर आ रही है टेन। अब मैं किस फाइल पे हूँ, session three dot P H P वाली फाइल में हूँ। यहाँ पे भी आपको वैल्यू नजर आ रही है। अब मैं यहाँ से जाता हूँ फाइल नंबर दो में, तो यहाँ पे भी देखिए आपको वैल्यू नजर आ रही है टेन। ये देखिए session two dot P H P में भी। अगर मैं इसी फाइल से फाइल नंबर थ्री में जाता हूँ तो भी आपको वो वैल्यू जो है वहाँ पे नजर आएगी। तो सेशन जो आपने एक बार डिक्लेयर कर दी है, जब तक आप उसको डिस्ट्रॉय नहीं करते तब तक आपको उसकी वैल्यू रिटेन मिलेगी। तो आपको इसको क्या करना पड़ेगा, डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। तो डिस्ट्रॉय करने के लिए आपको क्या करना है, डिस्ट्रॉय करने के लिए लेट से मैंने यहाँ पे लिखा, मैंने यहाँ पे एक फाइल और बना ली, anchor tag href equal to, file को नाम देते हैं destroy dot P H P. अभी मैंने क्रिएट नहीं करी है, इसको क्रिएट करूंगा और इसको नाम दे देते हैं session underscore destroy dot P H P, ठीक है। ओ सॉरी, session अंडरस्कोर डिस्ट्रॉय मैंने जो फाइल का नाम दिया है वो destroy dot P H P दिया है। और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो मैं एक नई फाइल पे चला जाऊंगा, उसका नाम होएगा destroy dot P H P. तो मैं फाइल नहीं क्रिएट कर लेता हूँ, यहाँ पे मैंने लिख दिया destroy dot P H P. अब ये आ चुके हैं हम अपनी फाइल के अंदर destroy dot P H P पे। यहाँ पे मैंने PHP के टैग्स को जो है वो यहाँ पे शुरू कर लिया हुआ है, राइट। तो अब यहाँ पे डिस्ट्रॉय कैसे करने हैं, अब हमने किस सेशन को डिस्ट्रॉय करना है, हमने कौन सा सेशन क्रिएट किया था, हमने सेशन क्रिएट किया था एस ई एस वेरिएबल का, हमने ये बुलाया था, तो हमें इसको ही डिस्ट्रॉय करना है। तो इसको डिस्ट्रॉय करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डिस्ट्रॉय वाली फाइल के अंदर जाके यहाँ पे सबसे पहले सेशन को सेशन अंडरस्कोर स्टार्ट, पहले हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं, फिर हम यहाँ पे लिखेंगे, या तो आप लिख दो अनसेट, दो ऑप्शन है, या तो आप लिख दो सिंपल अनसेट, तो अनसेट डॉलर अंडरस्कोर सेशन, और सेशन वेरिएबल का क्या नाम था, एस ई एस। तो यहाँ से आपका जो वेरिएबल है जो आपने सेट किया था सेशन, वो यहाँ से अनसेट हो जाएगा। सेशन क्या हो जाएगा आपका, अनसेट हो जाएगा। और अनसेट होने के बाद अगर मैं यहाँ पे अनसेट होने के बाद मैं यहाँ पे एंकर टैग में इक्वल टू एक नई फ़ाइल पे भेजने की कोशिश करता हूँ जिसका नाम है session two dot P H P, और यहाँ पे लिख देते हैं फाइल टू। अब देखिए सेशन डिस्ट्रॉय कर दिया मैंने, यहाँ पे मैंने सेशन को स्टार्ट किया और जो मैंने वेरिएबल सेट किया था उस वेरिएबल को मैंने यहाँ पे अनसेट कर दिया है। अनसेट करने के बाद मैंने नीचे लिंक दे दिया है कि जैसे ही आप लिंक पे फाइल नंबर दो पे क्लिक करोगे वो आपको कहाँ ले जाएगा, session underscore two dot P H P में। और ये रही हमारी session underscore two dot P H P. और जब हम इस फाइल में पहुंचे तो पहुंचते ही उसको क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा सेशन, लेकिन सेशन तो डिस्ट्रॉय हो चुका है, तो यहाँ पे थ्रो होगा एक एरर। तो चलिए देखते हैं कि ये हमारे अकॉर्डिंग काम करता है या नहीं करता है। मैंने इसको यहाँ से रिफ्रेश किया और यहाँ से मैं गया फाइल नंबर थ्री के अंदर, फाइल नंबर थ्री में गया तो यहाँ पे आउटपुट में मिला this is second file, value मिली टेन और साथ में लिखाया सेशन डिस्ट्रॉय। और जब मैंने इस पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे मेरे को क्या नजर आ रहा है, फाइल नंबर दो डिस्ट्रॉय डॉट पी एच पी में आ गया हूँ। तो हाइपर लिंक में मेरे को, मैंने हाइपर लिंक बनाया था वहाँ पे फाइल टू का, तो फाइल टू नजर आ रहा है। अब जब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो देखिए मेरे पास अब क्या आ गया यहाँ पे एरर। वो क्या दिखा रहा है, अनडिफाइंड इंडेक्स एस ई एस की जो इंडेक्स है वो क्या है, अनडिफाइंड है लाइन नंबर चार के ऊपर। अनडिफाइंड क्यों है, क्योंकि भैया हम लोग जो है वो डिस्ट्रॉय ऑलरेडी सेशन को कर चुके हैं। अपनी डिस्ट्रॉय डॉट पी एच पी के अंदर हम यहाँ पे इसको डिस्ट्रॉय कर चुके हैं। जब सेशन टू में पहुंचे तो उसने बोला कि आपकी लाइन नंबर चार में एरर है क्योंकि आपका ये वेरिएबल अनडिफाइंड है। तो ये होता है, ऐसे आप जो है सेशन को क्रिएट कर सकते हो और आप ऐसे सेशन को डिस्ट्रॉय कर सकते हो। ये एक बड़ा सिंपल सा मेथड मैंने आपको बताया कि ऐसे यूज़ कर सकते हो। अब आज इसका जो रियल यूज़ रहेगा वो यूज़ होगा जब आप यूज़र को लॉगिन कराओगे या आप अपने लॉगिन करने के बाद जो इंटरनल पेजेस में आप उसको घुमाओगे तो वहाँ पे इसका यूज़ होगा। तो इसको आगे और बढ़ेंगे, जैसे जैसे हम प्रोजेक्ट पे आएंगे तो वो देखेंगे हम इसको वहाँ पे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों होप आपको वीडियो समझ आई होगी कि हमने ये सारी चीज़ें कैसे करी हैं और काफ़ी आसान भाषा में बताने की कोशिश करी है आपको। फिर भी अगर कोई डाउट रह गया है तो आप प्लीज़ कमेंट में ज़रूर पूछें, और अगर आपको समझ आ गया है तो एक लाइक ज़रूर करें, एक कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। Thank you guys.